दिपावली के दिन माता लच्मी, धन के देवता कुवेर और माता काली की पूजा की जाती है तो इन तीनों देवी देवताओं का पूजा करने का क्या सुम हो रहा थे हैं और किस समय पूजा करें? दिपावली के दिन लच्मी, गनेश और कुवेर की पूजा होती है तो काली की भी पूजा होती है लक्षी की पूजा होती है लेकिन पूजा करने का सब का अलग-अलग मुहुर्त होता है यह नहीं कि एक साथ बेठे हैं सब को पूजा करने तो इसका मुहुर्त क्या है? प्रदोस काल में साड़े पांच बजे से साथ बजे तक आप लक्ष्मी गनेस और कुवेर का पूजा करें इसके बाद मध्यरात्री में महाकाली का पूजा करें मध्यरात्री जो है वह महाकाली के पूजन का समय है और जब रात्री समाप्त होने के कदार पर हो यानि सुर्जोदय से दो घड़ी पहले आप अपने घर से दरिद्रा निशारन करने के बाद जब वहां से वापस आएं असनान करें और मा लख्षी की पुजा प्राताह सुर्जोदय से पहले मा लख्षी की पुजा करें ये दिपावली का सुर्व मुहुर्ट है जबी आप मुहुर्ट पर पुजा नहीं करते हैं तो उसका आप कोन फन के भागी नहीं है इसलिए हर पुजन का मुहुर्ट होता है उस मुहुर्ट पर ही पुजन करें